हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम पाठ बचपन पाठ दो कक्षा छः का सारांश पढ़ेंगे। इसकी लेखिका Krishna Sobti जी हैं। आइए इनका जीवन परिचय जान लें। Krishna Sobti का जन्म गुजरात में 18 फरवरी 1925 को हुआ था। इनका जन्म बच्चों आज़ादी से पहले का हुआ था, तो इन्होंने खुद भी बताया है कि Krishna Sobti जी हमारी नानी या दादी की उम्र की होगी। भारत के विभाजन के बाद गुजरात का हिस्सा पाकिस्तान में चला गया था। विभाजन के बाद वे दिल्ली में आकर बस गईं और तब से यहीं रहकर साहित्य की सेवा की। उन्हें 1980 में जिंदगी नामा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। 1996 में इन्हें साहित्य अकादमी का फेलो बनाया, जो अकादमी का सर्वोच्च सम्मान था। जबकि 2017 में इन्हें भारतीय साहित्य के सर्वोच्च सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बच्चों, भारतीय साहित्य में या साहित्य जगत का जो भारत का सबसे बड़ा सम्मान है वो क्या है? ज्ञानपीठ पुरस्कार। वो उन्हें 2017 में मिला। इनका निधन निधन देहांत मृत्यु डेथ 25 जनवरी 2019 को एक लंबी बीमारी के बाद हो गई। इनकी कौन कौन सी कृतियां प्रकाशित हुई हैं? कहानी संग्रह बादल के घेरे, लंबी कहानियां डार से बिछड़ी, मित्रों मरजानी, यारों के यार, और भी इनकी इनकी और भी बहुत से साहित्य से जुड़े हुए कहानियाँ कृतियाँ हैं जिनके बारे में हम फिर कभी बाद में चर्चा करेंगे। आइए बचपन पाठ का सारांश देखते हैं। लेखिका क्या कहती हैं? ये एक संस्मरण है। संस्मरण जो पुरानी बातें होती हैं उन्हें याद करना संस्मरण कहलाता है। उन्हें अपने मोजे और स्टॉकिंग भी याद हैं। उन्हें अपने मोजे खुद धोने पड़ते थे। हर रविवार को अपने जूते पर पॉलिश करनी होती थी। उन्हें नए जूतों से ज़्यादा पुराने जूते पहनना पसंद था, क्योंकि नए जूते पहनने से पैरों में छाले हो जाते हैं। आज भी उन्हें बूट पॉलिश करना पसंद है। हर शनिवार को उनकी सेहत रखने के लिए ऑलिव ऑयल या कैस्टर ऑयल पीना पड़ता था। बच्चों बताती हैं कि उन्हें बचपन में जो स्टॉकिंग्स मोजे पहनती थी वो आज भी याद हैं। रविवार के दिन जो घर के बच्चे होते थे अपने शूज़ पॉलिश करते थे, अपने जूते पॉलिश करते थे, अपने मोजे भी खुद जूतों से ज़्यादा पसंद है नए जूते के स्थान पर, क्योंकि नए जूतों से पैरों में छाले होते हैं, जबकि पुराने जूतों से पैर कंफर्टेबल रहता है, पैर आरामदायक स्थिति में रहता है। उन दिनों रेडियो और टेलीविज़न नहीं था। आगे क्या बताती हैं, उन दिनों रेडियो टेलीविज़न हर एक के घर में नहीं था, केवल कुछ घरों में ग्रामोफोन थे। लेखिका के अनुसार पहले और अब खाने में अंतर आ गया है। पहले कुल्फ़ी आइसक्रीम हो गई है, कचौड़ी समोसा पैटीज़ में बदल गया है, शरबत कोक पेप्सी बन गया है। लेखिका के घर में से मॉल नज़दीक था, उन्हें हफ्ते में एक बार ही चॉकलेट खरीदने की छूट थी। बच्चों, आजकल के और पिछले समय के में बहुत अंतर है। उसमें लोगों के पास पैसे भी इतने नहीं थे और दूसरे लोग अपने बच्चों को सेहत का बहुत ध्यान रखते थे, इसलिए उन्हें हफ्ते में सिर्फ एक बार चॉकलेट दी जाती थी। और जो पहले कुल्फ़ी खाते थे तो आजकल आइसक्रीम मिलती है, कचौड़ी बनती थी वो आजकल समोसा और पैटीज़ में बदल गया है, शरबत कोक पेप्सी में बदल गया है। कुल मिलाकर पहले बच्चे घर की बनी चीज़ें ज़्यादा खाते थे, जबकि अब बाहर की चीज़ें ज़्यादा खाते हैं। सबसे ज़्यादा चॉकलेट उन्हें ही पसंद थी। लेखिका को खाने में सबसे ज़्यादा पसंद क्या था? अनारदाने का चूर्ण और चना जोर गरम। वो आगे कहती हैं कि अगर कुछ नहीं बदला है तो वह क्या है? चना जोर गरम का स्वाद। वो जैसा पहले था वैसा ही आज भी है। लेखिका ने अपना बचपन शिमला रिज पर बहुत मज़े में बिताया। घोड़े की सवारी भी उन्होंने की। सूर्यास्त के समय दूर दूर तक फैले पहाड़ मनोरम दृश्य प्रस्तुत करते थे। मनोरम जो मन को हर लें, मन को अच्छे लगे। चर्च की घंटियां बजती तो ऐसा लगता कहीं संगीत सुनाई दे रहा, प्रभु ईश कुछ कह रहे हैं। स्कैंडल पॉइंट के सामने के शोरूम में शिमला कालका ट्रेल का मॉडल बना था। आगे वो बताती हैं हवाई जहाज़ के बारे में भी। पिछली सदी हवाई जहाज़ कभी-कभी देखने को मिल जाते थे। हवाई जहाज़ देखकर ऐसा लगता जैसे कोई भारी भरकम पक्षी पंख फैलाकर तेज गति से उड़ रहा है। गाड़ी के मॉडल वाली दुकान के साथ एक और दुकान थी जहाँ से लेखिका ने अपना पहला चश्मा बनवाया था। वहाँ के डॉक्टर कौन थे? अंग्रेज। शुरू शुरू में चश्मा लगाने पर उन्हें बहुत अटपटा लगता था। डॉक्टर ने आश्वासन दिया, आश्वासन देना, डॉक्टर ने उन्हें कंफर्टेबल फील कराया कि इट्स ओके, कुछ दिनों बाद यह जो चश्मा है उतर जाएगा। परंतु वह आज तक नहीं उतरा। इसकी जिम्मेदार लेखिका खुद हैं। वह दिन की रोशनी में नहीं पढ़कर रात को लैंप की, टेबल लैंप के सामने पढ़ती थी। जब पहली बार उन्होंने चश्मा लगाया तब उनके भाइयों ने उन्हें बहुत चढ़ाया उनकी और कहने लगे कि तुम्हारी जो सूरत है लंगूर जैसी लग रही है। धीरे धीरे लेखिका को चश्मा अच्छा लगने लगा। इस पाठ के कुछ कठिन शब्दार्थ। मितली, उल्टियाँ, मुंह में पानी आना, लालच आना, जैसे कोई भी खाने की अच्छी चीज़ देखकर मुंह में पानी आ जाता है। निरा केवल, कमतर कम अच्छा, थोड़ा अच्छा, खींचना, क्रुद्ध होना, गुस्सा होना। शताब्दी एक सौ साल का समय। फ्रिल झालर, जैसे बच्चों की उसमें फ्रॉक वगैरह में झालर लगाती है उसे फ्रिल कहते हैं। चलन प्रचलन में। कैस्टर ऑयल अरंडी का तेल, ऑलिव ऑयल जैतून का तेल। खुराक निश्चित मात्रा। अगले वीडियो में हम चांद से थोड़ी सी गप्पें के सारांश और शब्दार्थ करेंगे और प्रश्न उत्तर भी करेंगे। Please like, share and subscribe our channel. Bye bye बच्चों, टेक केयर।